Hello friend, this is Paritosh. आज इस वीडियो में मैं आपको फार्मा का एक ऐसा स्टॉक बताने वाला हूँ जहाँ पे अगर आपका टाइम फ्रेम है तीन से छः महीने, इवन आप अगर एक साल प्लस भी पैसा लगाना चाहते हो stockmarket में, तो आप इस स्टॉक में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। यहाँ से काफ़ी अच्छा रिटर्न्स कमाने का आपको मौका मिलेगा, जो कि बाकी इसके काउंटर पार्ट्स ने कमाए हैं। सिमिलरली सेम यहाँ पे भी आपको मिलेगा। मैं जिस सेक्टर के बारे में बात कर रहा हूँ वो है आपका pharma stocks, ठीक है। और फार्मा में जितने भी लगभग आप स्टॉक्स देखोगे, ये बेसिकली मैंने यहाँ पे आपके सामने जो अभी रखा हुआ है ये फार्मा इंडेक्स का बेसिकली सारे स्टॉक्स है, तो इसमें सारे एनालिसिस करें। और मैंने कुछ जिस pharma stock के बारे में मैं बात कर रहा हूँ हालांकि वो है आपका मैनकाइंड। यहाँ पे मैनकाइंड में अभी रिसेंटली वैसे ब्रेकआउट भी हुआ है लास्ट ट्वेंटी डेज़ का। अगर आप इसका हाई देखेंगे, लास्ट बीस बीस दिनों के रिटर्न्स की बात करेंगे वो है आपके तकरीबन फोर्टीन परसेंट के आसपास का। बीस दिनों में बीस चौदह पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स रहे हैं इसके। मैनकाइंड के फंडामेंटल्स भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कॉल नोट्स। तो फार्मा ही क्यों, देखो फार्मा में अभी आप देखेंगे तो रिसेंटली लास्ट एक सालों में काफ़ी अच्छी रैली आई है, काफ़ी सारे स्टॉक्स है जो आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स कमा के दे चुके हैं। हालांकि फार्मा अभी भी स्ट्रॉन्ग है। अगर आप एक कंजर्वेटिवली इन्वेस्ट करना चाहते हो, एक साल का टाइम फ्रेम है और stockmarket में जाना चाहते हो, तो डेफिनेटली फार्मा आपकी रडार पे होना चाहिए। फार्मा एक ऐसा सेक्टर है जो आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए। अब जैसे मैं कुछ स्टॉक्स की बात करूं, सबसे ज़्यादा फार्मा इंडेक्स में जो चार्ट्स स्टॉक्स हैं उसमें ग्रैनुल्स के लास्ट 20 दिनों के 19-20 परसेंट रिटर्न के, ग्लैनमार्क के रहे हैं, लुपिन के काफ़ी अच्छे रहे हैं। वहीं मैनकाइंड के चौथे नंबर पर आता है, तकरीबन 14 परसेंट के करीब के रहे हैं। ब्रेकआउट भी हुआ है। तो मैं इसको पहले थोड़ा सा चार्ट पे दिखाता हूँ। मेरी आप पुरानी वीडियो देखेंगे तो आ, उसमें आप देखेंगे कि मैंने आपके कई बार मैंने आरएसएल के बारे में बताया हुआ है। सो आरएसएल वैल्यू जो कि रिलेटिव स्ट्रेंथ होती है 26 डेज का एवरेज प्राइस, मतलब जो भी आपका स्टॉक का क्लोजिंग प्राइस है आप उसको 26 डेज के एवरेज प्राइस से डिवाइड करते हो उसी स्टॉक के, तो अगर ये वैल्यू इज अबव देन वन तो हमारा आरएसएल पॉजिटिव है। इसका मतलब है कि जो भी जिस स्टॉक को हम एनालिसिस कर रहे हैं वो अपने स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में है। सो, यहाँ पे जो आरएसएल है वैल्यू है it is above than one, जो कि हमें पर्टिकुलरली चाहिए। और यहाँ पे हम हैकनासी कैंडल्स देख रहे हैं, तो हैकनासी कैंडल के हिसाब से आपकी consistently higher highs and higher lows बन रहे हैं। और लास्ट तीन चार दिनों की जो हैकनासी कैंडल है वो भी स्ट्रॉन्ग हैकनासी बन रही है।
इसके अलावा यहाँ पे मैं यहाँ पे जो यहाँ पे लगाया हुआ है ऑलरेडी मैंने ये मूविंग रिबन चार्ट लगाया हुआ है। मूविंग रिबन चार्ट मतलब कि ये जो ऊपर की वैल्यू है ये आपकी हाई फाइव डेज़ के हाई का एवरेज है और नीचे वाला जो है फाइव डेज़ के लो का एवरेज है। कब तक इन्वेस्ट करना है, सवाल ये आता है कि चलो मैंने मैनकाइंड में पैसा लगा दिया, कब तक इन्वेस्ट करना है? तो मैंने हालांकि इसके बारे में कई बार पुरानी वीडियोस में बताया है, जो मेरा तरीका है और आपके लिए भी काम कर सकता है। तो आप ये फाइव डेज़ का हाई फाइव डेज़ का लो यूज़ कर सकते हो, जिसमें आप अपना प्रॉफिट ट्रेल करते चले जाओगे। तो जब तक आपकी हमारा जो बेसिकली कंफर्मेशन होता है वो ऑलरेडी मिल चुका है, वो तो मैंने आपको बता दिया कि बुलिश हैकनासी जो हमारे बैंड को ब्रेकआउट कर रही है। जब तक आपकी रेड हैकनासी नहीं बनती, इस तरीके की ये जो रेड हैकनासी है और ये बैंड के लो को नहीं तोड़ती, तब तक आप इस स्टॉक में बने रह सकते हो। लाइक जैसे यहाँ पे आपको कंफर्मेशन मिला इसकी एंट्री का और एक कंटिन्यूसली सस्टेन कर रही है, यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ, देन फिर कंटिन्यूसली ये रैली सस्टेन कर रही है। तो जब तक आपकी बेरिश हैकनासी नहीं बनती डेली टाइम फ्रेम पे और आपके इस फाइव डेज़ के लो को नहीं तोड़ती है बेरिश हैकनासी, यानी इस तरीके की हैकनासी रेड कलर की और इस तरीके का ये आपका ट्रेल, तो जब तक ये नहीं बनती और इस बैंड के लो को नहीं तोड़ती तब तक आप इसमें कंटिन्यू सस्टेन कर सकते हो, मतलब अपने प्रॉफिट को ट्रेल कर सकते हो। आपका ऑटोमेटिकली प्रॉफिट ट्रेल हो रहा है, आपको अलग से कुछ सिस्टम में लगाने की जरूरत नहीं है अगर आप स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हो। तो मैनकाइंड यहाँ पे आपको एक अच्छा खासा कंफर्मेशन दे रहा है और इसने ना अभी रिसेंटली एक एक्विजिशन किया है, 25 जुलाई के करीब इन्होंने एग्रीमेंट, मैं दिखाऊंगा आपको, 25 जुलाई के दिन इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसमें ये भारत सेरम को एक्वायर कर रहे हैं हंड्रेड परसेंट। कंपनी की लिक्विडिटी पोजीशन बहुत स्ट्रॉन्ग है, फंडामेंटल बहुत अच्छा है। चलो आप फंडामेंटल की बात ही कर रहे हैं तो मैं आपको इसके फंडामेंटल्स एक बार दिखाता हूँ। तो देखो इसका तरीका, सबसे बढ़िया तरीका जो मुझे लगता है आ, कि किसी भी कंपनी के अगर फंडामेंटल्स देखने हैं तो बाकी आप स्किनर डॉट इन इसके बारे में तो सब जानते ही हैं, तो आप जा सकते हो। लेकिन जो सबसे ज़्यादा रिलायबल लगता है मुझे वो इसके या तो एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ो, अगर वो बहुत ज़्यादा टेक्निकल होती है तो आप जाइए क्रेडिट रेटिंग नीचे मिलेगा आपको ये, और इसमें आपने रेटिंग अपडेट्स देखनी है। अब जैसे रिसेंटली पाँच अगस्त की रेटिंग अपडेट है, मैंने ऑलरेडी निकाल के रखी है तो मैं आपको डायरेक्टली दिखाता हूँ। तो रेटिंग अपग्रेड करोगे तो इस तरीके से रेटिंग, मतलब जो भी कंपनी उनको रेटिंग दे रही है उसका पूरा रेशनल होता है कि वो क्यों दे रहे हैं, वो पूरा स्टडी करते हैं, तो हमें अलग से एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ। तो बेसिकली कंपनी ने अभी रिसेंटली 25 जुलाई 2024 को अनाउंसमेंट किया था कि they are entering to definite agreement to buy 100% stake in Bharat Serum and Vaccine, जो कि एक बायोफार्मास्यूटिकल कंपनी है जिसके एंटरप्राइज वैल्यू तकरीबन 13,630 करोड़ की होगी। क्यों, इसका फ़ायदा क्या होगा मैं बताता हूँ अभी आपको। तीन से चार महीने में एग्रीमेंट मतलब ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगी, जिसके लिए तीन हज़ार तीन सौ छियासी करोड़ के करीब का लिक्विड सरप्लस चाहिए होगा कंपनी के पास, और लिक्विड सरप्लस इनका यूज हो जाएगा और थोड़ा सा डेट और इक्विटी का कॉम्बिनेशन लेंगे। कंपनी की लिक्विडिटी पोजीशन ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग है, तो इनके पास जो लिक्विड पैसा पड़ा है आ, जो रिजर्व्स है वहाँ से यूज़ कर लेंगे कंपनी। तो इनकी, इनकी मैं बता दूँ डेट पोजीशन जो है तकरीबन 20-25 करोड़ के करीब का डेट है, इससे ज़्यादा डेट नहीं है। जो आपका भारत सेरम एंड वैक्सीन है वो एक बायोफार्मास्यूटिकल कंपनी है जो कि एक नीस बायोलॉजी, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट है इनका इन हाउस, जिसका इनका जो पोर्टफोलियो है वो branded products and women health, fertility and critical care, जिसमें कुछ लीडिंग ब्रांड्स भी है जो पोजीशन होल्ड करते हैं थेरेपी एरियाज में। आ, यहाँ से आप देखेंगे कि बी एस बी इसका business also expected to complement Mankind wide range product portfolio, जिसकी वजह से मैनकाइंड को जो उनका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन में फ़ायदा मिलेगा। With this acquisition Mankind is expected to command market leadership in women's health care including infertility, ठीक है ना। और तो इसमें जो अगर बी एस बी की बात करी जाए भारत सेरम की, तो 1723 करोड़ के करीब का इनका 2024 का फाइनेंशियल ईयर 2024 का इनका ऑपरेटिंग इनकम था और 396 करोड़ के करीब का इनका प्रॉफिट था। अब इससे क्या फ़ायदा होगा थोड़ा सा और देखते हैं, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ कि देखो आ, रेटिंग एक्शन में क्या फ़ायदा मिलेगा कि इनकी positive factor improving total operating income, total operating income by over 20% and maintain profit, uh, before income and आपका depreciation tax margin over 25% on a sustainable basis. इनका कंपनी का मैंने जैसे आपको बताया कि डेट रेशोज तो काफ़ी कम है कंपेरेटिवली, थोड़ी सी और चीज़ें देखते हैं। तो एक चीज़ और मैं आपको बताऊं, देखो कंपनी के साथ में प्लस पॉइंट क्या है। The company's operations are domestically driven, मतलब इनका जो 92% जो रेवेन्यू है कंपनी का वो डोमेस्टिकली ड्रिवन है, सारा डोमेस्टिक से आता है, मोस्टली डोमेस्टिक मार्केट में और, अ, फोकस्ड है। और इनका तकरीबन 16,000 फील्ड फोर्स को, अ, फील्ड फोर्स है, 13,000 स्टॉकिस्ट है। In addition to Indian market, हालांकि company is growing its focus in export market, जिसका रेवेन्यू इनका एक्सपोर्ट मार्केट में ज़्यादा बड़ा मेजर रेवेन्यू नहीं आता। और revenue share from export business has grown in financial 24 to about 8%। 2023 में ये 3% था और 2024 में बढ़ के ये 8% हो गया। और जो ये बी एस बी का जो डील कर रहे हैं ना, इसकी वजह से इनका ये एक्सपोर्ट रेवेन्यू और बढ़ेगा क्योंकि इनको एक अलग डाइवर्सिफिकेशन मिल रहा है। सो, यहाँ पे भी फ़ायदा है। फाइनेंशियल पोजीशन में देखे, देखे जाए तो कंपनी का जो स्केल ऑफ ऑपरेशन है 2024 में, अ, total operating income in grew by 18%, 10,352 करोड़, जो कि 2023 में थी आपकी 8,768 करोड़, ठीक है ना। कंपनी का प्रॉफिट बिफोर इनकम एंड जो टैक्सेस है आपका वो 2000, अ, आपका इम्प्रूव है 2024 में 271 बेस-, बेसिक पॉइंट्स, अ, से बढ़ के twenty four point seventy, अ, सेवेंटी सेवन परसेंट हुआ है, जो कि 2023 में था आपका 22.06%।
2025 के क्यू वन की बात करें तो इनका जो दो हज़ार आठ सौ तिरानवे करीब तिरानवे करोड़ के करीब का प्रॉफिट आपका इनका जो रिवेन्यू था इम्प्रूव हुआ है 2000 फ्रॉम 2579 करोड़ 2024 में था ये, तो तकरीबन 12 परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है। और बात करी जाए इनके ऑपरेटिंग लाइक लिक्विडिटी की बात करी जाए तो जैसा मैंने बताया था कि कंपनी की स्ट्रॉन्ग लिक्विडिटी पोजीशन है, 20 करोड़ के करीब का ही डेट है, so that is the plus point. बाकी तो आप देख सकते हैं एक ख़ास बात जो मुझे दिखानी है आपको, तो वो यहाँ पे देखिए कि फाइनेंशियल एफ आई आईज़ की बात करें तो आप यहाँ देखिए 2023 में एफ आई आईज़ की होल्डिंग थी 4.18 परसेंट, 2023 में भी सेम थी, 2023 में सितंबर दिसंबर में 6.74 परसेंट हुई, 2024 में 9.87 परसेंट हुई, दो जून 2024 में 11.58 परसेंट। कंसिस्टेंटली एफ आई आईज़ अपनी इसमें होल्डिंग बढ़ा रहे हैं and this is a plus point. So that is the reason मैंने आपको ये स्टॉक रिकमेंड करा है। सो, मोटा मोटा ये है कि अगर आपका पीरियड है छः महीने का, एक साल का, फार्मा में मैनकाइंड एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए जो आपको काफ़ी अच्छा पैसा कमा के दे जाएगा। सो आई होप इस वीडियो से आपको काफ़ी अच्छा क्लैरिटी मिली होगी। फार्मा में देख रहे हो, लॉन्ग टर्म व्यू है आपका, तीन महीने छः महीने का भी है, ये वन एक साल डेढ़ साल का है, तो मैनकाइंड की तरफ देख सकते हो। हालांकि मैं कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र नहीं हूँ, कोई सेबी रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र नहीं हूँ, तो अब अपनी ये रिस्क अपने एडवाइज़र से कंसल्ट लेने के बाद कीजिएगा। पर मैंने आपको अपना डेटा पॉइंट रखा है, कुछ कंपनी के फंडामेंटल्स बताए हैं। तो मैनकाइंड फार्मा एक ऐसा स्टॉक है जो यहाँ से आपको एक मल्टी बैगर, we can say कि हाँ यहाँ पे मल्टी बैगर रिटर्न्स भी आपको मिल सकते हैं, नो डाउट यहाँ से आपको एक अच्छे खासे मल्टी बैगर रिटर्न्स भी मिल सकते हैं। अदरवाइज आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स तो ये मैनकाइंड यहाँ से कमा के दे जाएगा, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं, टेक्निकली काफ़ी अच्छे हैं। सो आई होप इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लाइक का बटन लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।